आप सबको मेरा नमस्ते, ये सेशन में मैं आपको दो टुटॉरल दिखाने वाले हूँ, पहला वाला टुटॉरल है वो है आपकी परसनल हाइजीन, हाथ कैसे स्वच करने है, जब ये अब बच्ची के लिए खाना बना रहे हो तो कैसे आपको स्वच्छता रखनी है, तो वो परसनल हाइजीन पर हम लोगोंने बहुत अच्छा से टुटॉरल दिखाया हूआ है, बहुत महत्वका है, अगर बच्ची को जुलाब हो गया, बच् के लिए ये टुटॉरल आपको देखना बहुत जरूरी है, और मा को भी समझाना है, फैमिली को समझाना है, दूसरो जो टुटॉरल है, वो है स्टोरेज, स्टोरेज मतलब आपको कैसे संग्र करना है, खाना कैसे पकाना है वो तो ठीक है, लेकिन वो पका कैसे उसको संग्र करना है कैसे बचुकों देना है तो वह ठॉट भी बहुत ही महतुपृणक का है कि बहुत Time क्या होता है के अगर मैं ठील ठीध से संग्र ने किया तो फिर वह उसमें infection होने की chance बहुत जयाधा हे तो यह द्वद्ध मैं पसंद आंगे थान्योबाद शिशू के खाने को बनाते और संभालते समय खुद की साफ सफाई के बारे में बने spoken tutorial में आपका स्वागत है इस tutorial में हम सीखेंगे खुद की साफ सफाई के बारे में शिशु के खाने को बनाते और खिलाते समय खुद की सफाई के लिए बनाए गए तिशानिर देश पहले समझेंगे शिशू के खाने को बनाने और संभालते समय, खुद की सफाई क्यों जरूरी है? इस टुटारियल में शिशू के खाने का मतलब है घर का बना पौश्टिक पूरक आहार. ऐसा खाना 6-24 महिने के शिशू को स्तन पान के साथ देना चाहिए. इस उम्र में शिश शिशों की रोग प्रतिरोदक शक्ती बड़े लोगों जैसी नहीं होती. उन्हें आसानी से इन्फेक्शन लग सकते हैं और खराब खाना खाने से होने वाली बिमारियां भी. अगर सफाई ना रखी, तो पूरक आहार से शिशू बिमार हो सकता है. इन्फेक्शन हो सकता है, जिससे दस्ट, उल्टी, सर्दी, खासी हो सकते हैं. इसलिए शिशू का खाना सफाई से पकाएं, संभालें और खिलाएं. अब सीखते हैं शिशू के खाने को बनाते और संभालते हुए खुद की सफाई कैसे रखें? शिशू का खाना, बनाना, खिलाना और संभालना सफाई से करना चाहिए. ना खासें, ना छीकें, ना धूम्रपान या बबल गम चबाएं, ना थूकें या इन जगापर खाएं, ना ही इन जगापर लंगोट बदलें. हमेशा साफ कपड़े पहने. लंबे बालों को पीछे खीच कर धक कर रखें, नाखुम छोटे रखें ताकि वे साफ रहें. नेल पालिश ना लगाएं ताकि वो खाने में ना गिरें. हातों और उंगलियों में जेवर ना पहनें. कपड़े और बाकी का सामान शिशु के खाना बनाने और रखने वाली जगा ना रखें. खाने और बरतन पर अपने शरीर पर लगी चोट या घाव ना लगने दें. साफ कपड़े या पट्टी से चोट या घाव को धक कर रखें. उस कपड़े या पट्टी को गीला ना होने दें. उन्हें रोजाना बदलें, खास कर खाने को चूरने से पहले. तबियत खराब हो तो खाने को हाथ ना लगाएं. खाने के उपर ना खासे ना चीकें. हाथ धोना ही आसान और असरदार तरीका है बिमारी को फैलने से रोकने का. इससे बैक्टीरिया से खाने को दूशित करने की संभावना कम हो जाती है. हाथ धोने के लिए साबून इस्तेमाल करें और गुनगुना पानी भी. साबून का जाग बनाने के लिए हाथों को आगे पीछे मलें. नाखुनों के नीचे और उंगलियों के बीच में भी. ऐसा दस से पंदरा सेकंड करें. धोने के तुरंत बाद हाथों को सुखाएं. साफ कपड़े पर हाथों को सुखाएं. ये जरूरी है कि हाथ एक दम सुखे हों. रोज के इस्तेमाल का तॉलिया, रसुई का कपड़ा या खुद के कपड़े पर हाथ ना सुखाएं. बच्चों को भी हाथ धोना सिखाएं. उन्हें घुसल खाने या हाथ धोने वाली जगह ले जाएं. जब वे हाथ धोएं, तब दस से पंधरा सेकिन का गाना गाएं. इस से वे दस से पंधरा सेकिन तक हाथों को साबून से मलने को उत्साहित होंगे. एक अच्छा उदाहरन बनाएं. अपने हाथ भी शिशु के साथ धोएं. धोते हुए उन्हें बताएं कि हाथ धोना क्यूं ज़रूरी है. ये भी ज़रूरी है कि सही वक्त पर हाथ धोएं. कहीं भी चूने से पहले हाथ अच्छे से धोएं और सुखाएं. शिशु का खाना बनाने और खिलाने से पहले भी. खाना बनाते समय कई बार हाथ धोएं और सुखाएं. कभी-कभी खाना बनाते या खिलाते समय हम थोड़ी देर रुक जाते हैं ऐसे में हमेशा हाथ धो कर फिर से शुरू करें खाना बनाने के बाद हाथ फिर से धोएं हाथ धोना जरूरी है कच्चा खाना और कच्रा चुने के बाद और शौचा ले जाने के बाद नाक साफ करने के बाद, धूमरुपान के बाद, जानवरों को चूने के बाद, बिमार बच्चा या बिमार इनसान को चूने के बाद भी हातों को धोएं, कानों को चूने के बाद, नाक, मुँ या शरीर के बाकी अंगों को चूने के बाद भी शिशु की लंगोट जांचने या बदलने के बाद भी खाना बनाते और खिलाते हुए खुद की सफाई पर दिये गए दिशानिर्देशों का पालन करें इनी की तरह शिशु के खाने के बारे में भी दिशानिर्देश बने हैं उनका पालन करें, बनाते, खिलाते और संभालते समय इन सब के बारे में इसी श्रिंकला के अन्य टुटॉरियल में बताया गया है इसी के साथ यह टुटॉरियल समाप्थ होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद शिशू के खाने को स्वच्था से बनाने, खिलाने और उसके रख रखाव पर बने स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे शिशू के खाने को बनाने के सुरक्षा निर्देश जिसमें हैं खाने को बनाने, खिलाने और उसके रखरखाव के बारे में आये शुरू करते हैं शिशु के खाने को स्वच्था से बनाना बहुत ज़रूरी है यह शिशु को खाने से होने वाले इंफेक्शन से बचाता है खाने को स्वच्था से बनाने में पहला कदम व्यक्तिगत स्वच्था है व्यक्तिगत स्वच्था को इसी श्रिंकला के एक अन्य टुटोरियल में समझाया गया है अगला कदम है साफ सफाई खाना बनाने वाली पूरी जगय को साफ करें बर्तन और काटने के तखते को भी साफ करने के लिए साबुन और गरम पानी का इस्तेमाल करें सामान को इस्तेमाल से पहले और बाद में हमेशा साफ करें कच्चे खादे पदार्थों के रखरखाव के बाद भी और बके खाने के संपर्क में आने से पहले भी शिशु का खाना बनाने में इस्तेमाल होने वाले बर्तन को अच्छी तरह से साफ किया जाना चाहिए उन्हें गर्म पानी से अच्छी तरह से धोया जाना चाहिए और फिर उन्हें हवा में सुखाना या साफ कपड़े से पौँचना चाहिए बर्तनों को हमेशा ढख कर रखना चाहिए खाने की सामगरी को भी अच्छी तरह से साफ किया जाना चाहिए ताजे फलों और सब्जियों को साफ पानी से अच्छे से दोएं उन्हें छीलने और काटने से पहले धोलें इससे दूशित पदार्थ पर जीवी और कीट नाशक दूर होते हैं मासाहारी और शाकाहारी खाद्य पदार्थों को काटने के लिए अलग-अलग तखते का उप्योग करें इसके अलावा कच्छे और पके हुए खानों के लिए अलग-अलग बर्तन इस्तिमाल करें इससे मास और कच्छे खानों के किटानों दूसरे खानों में नहीं फैलते रसोई में इस्तिमाल होने वाले किसी भी कपड़े को नियमित अंतराल पर बदलें और धोएं हानिकारक के टानूओं को नश्ट करने के लिए शिशु के खाने को ठीक से पकाया जाना चाहिए और खिलाने से पहले ये सुनिश्चित कर लें कि खाना पूरी तरह पक गया है खाने को चक कर जांचे कि वह पका है या नहीं साथ ही खाने के कम पके होने के संकेतों को पहचाने ऐसे ही कुछ संकेत हैं मास का गुलाबी रंग होना शिशु का खाना बनाते समय कुछ सुरक्षा दिशा निर्देशों का पालन करना चाहिए आईए अब बात करेंगे शिशु को खाना खिलाते समय बरतने वाली साफधानियों के बारे में पहला शिशु के कपड़े और बरतनों को अच्छे से धोलें शिशु के बैटने की जगा, खाने की जगा और कुर्सी गीले कपड़े से साफ कर लेनी चाहिए इस्तिमाल से पहले इन्हें सुखा भी लें शिशु को खिलाने से पहले मा को अपने और शिशु के हातों को अच्छे से साफ कर लेना चाहिए जो शिशु खुद से खाना खा लेते हैं, उन्हें भी अपने हात धोलेने चाहिए खिलाने से पहले यह जांचना चाहिए कि खाना कितना गरम है अपनी हतेली पर थोड़ा सा खाना डाल कर जांच सकते हैं कभी-कभी बर्तन में रखा हुआ खाना कुछ जगयों पर जादा गरम हो सकता है इसलिए खाने को अच्छे से हिला लेना चाहिए शिशु को खाना खिलाने में समय लग सकता है इसलिए खाना खिलाने वाले बर्तन को ढख कर रखा जाना चाहिए ढखने से खाने को धूल और मख्यों से बचाया जा सकता है खिलाते समय खाने का शिशु के गले में अटकने का खत्रा बहुत अधिक होता है इससे बचने के लिए शिशु को सीधा बिठा कर रखें खाते हुए ना ही वो दोड़े ना ही चले जब वैं खाना खाए तो उसे अकेला ना छोड़ें उसे बढ़ावा दे कि वो खाने को धीरे धीरे और अच्छे से चबा कर खाए शिशु को ऐसा कड़क खाना ना दें जो उसके गले में अटक जाए जैसे की दाने या कच्ची सबजियों के टुकडे उसे बोतल से दूद ना दें अब शिशु के खाने को सफाई से संभाल कर रखने की बात करेंगे सबसे पहला है कि ताजा पका हुआ खाना शिशु के लिए सबसे अच्छा होता है जरूरत के जितना खाने के बाद शिशु की थाली में बचा हुआ खाना फैंक दें थाली में बचा हुआ खाना शिशु की लार के संपर्क में आ चुका होता है इसमें बैक्टीरिया हूंगे शिशु के खाने को फिर से रखने पर यही बैक्टीरिया बढ़ता जाता है पकाने के बाद खाने को अपने हाथों से ना छुएं खाने को धूल और मक्षियों से बचाने के लिए ढख कर रखें हमेशा सूखी सामगरी और ताजी सामगरी को एक दूसरे से अलग रखें और कच्चे खाने को पके खाने से अलग जगा रखें गर्मी के मौसम में पकाया हुआ खाना एक से दो घंटों से जादा नहीं रखना चाहिए अगर फ्रिज हो तो शिशू के खाने को उसमें संभाल कर रखा जा सकता है फ्रिज अच्छी कारेशील स्तिथी में होना चाहिए समय समय पर उसकी सफाई करनी चाहिए खाने को ताजा रखने के लिए फ्रिज का तापमन 5 डिग्री या उससे कम रहना चाहिए पीने के पानी को धूल से बचाएं और उसमें गिलास डुबाते हुए हाथ ना डालें। इन दिशा निर्देशों का पालन करना चाहिए। खाना पकाते हुए, उस खाने को संभाल कर रखते हुए और शिशु को खिलाते हुए। पोशक आहार स्वच्चता से खिलाने पर शि आशु को नुकसान ना पहुंचाए। इसी के साथ यह टुटोरियल समाप्त होता है। यह स्क्रिप्ट विने कुमार द्वारा अनुवादित है। आयाईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हुँ। हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद। कि लुटोरियल समाप्त है।